छत्तीसगढ़ में इलेक्शंस की शुरुआत सात तारीख को होने वाली है। फर्स्ट फेज ऑफ पोलिंग होगी और आज पांच तारीख है। आज कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो रिलीज कर दिया है। बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो बिल्कुल रिसेंटली रिलीज किया था और बीजेपी के मैनिफेस्टो को देखकर कांग्रेस ने आज अपना मैनिफेस्टो बिल्कुल दो दिन पहले, पोलिंग के दो दिन पहले आज रिलीज कर दिया है। इस मैनिफेस्टो को चार अलग अलग संभागों में चार अलग अलग बड़े लीडर्स ने रिलीज किया है। रायपुर की बात करें, सेंट्रल छत्तीसगढ़ की बात करें तो रायपुर में कुमारी शैलजा छत्तीसगढ़ इंचार्ज, उन्होंने रिलीज किया है। नॉर्थ छत्तीसगढ़ में deputy CM T S Singhdeo ने रिलीज किया। साउथ छत्तीसगढ़ में पीसीसी चीफ दीपक बैज ने रिलीज किया और राजनांदगांव में, बिलासपुर डिवीजन में, दुर्ग डिवीजन में उसे रिलीज किया है खुद भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ सीएम ने। तो चार अलग अलग जगहों पे इसे रिलीज किया गया है और इनफैक्ट इस बार का मैनिफेस्टो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। बीजेपी ने कहा है कि पैडी पर क्विंटल 3100 मिलेंगे, जो एमएसपी की प्राइस है वो 3100 निर्धारित की गई है, लेकिन कांग्रेस ने एक स्टेप आगे जाते हुए इसे 3200 कर दिया है। Farm loans completely waive off कर दिए जाएंगे, जिसकी अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो चुकी थी और इस बार भी बिल्कुल 2018 का फॉर्मूला ही यूज किया जाएगा। जितने भी नेशनलाइज्ड बैंक से फार्मर्स ने लोन लिया है उनके लोन्स वेव ऑफ कर दिए जाएंगे। Close to 24 lakh farmers are to be benefited from this farm loan waiver scheme. In fact gas cylinders जो रिफिल कराए जाएंगे उस पर हर एक महिला को पांच सौ रुपए छूट दी जाएगी और इसे महतारी न्याय योजना का नाम दिया गया है। इस योजना के तहत पांच सौ रुपए सब्सिडी दी जाएगी। मैं आपको बता दूं बीजेपी ने भी बिल्कुल इसी तरह से सब्सिडी का वादा किया है अगर वो आ जाते हैं पावर में तो। Free electricity up to 200 units, 2018 का वही फॉर्मूला और वही वादा दोबारा से किया गया है। और इस बार सीएम आवास योजना, पीएम आवास योजना के तहत जितने भी 17-18 लाख लोग थे जो वेट लिस्टेड थे उनको सीएम आवास योजना के तहत आवास दिया जाएगा। ये एक बहुत बड़ा वादा है जो कांग्रेस ने किया है। उसके अलावा तेंदू पत्ता पर बोरा पे जो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट है चार हजार रुपए दे रही थी, अब वो उसको दो हजार के इंक्रीमेंट मिल चुका है और अब छह हजार रुपए प्रति बोरा तेंदू पत्ता को दिया जाएगा। तेंदू पत्ता जितने भी मानक जो उसके हैं, जो खरीदते हैं, उसके बिजनेस में इन्वॉल्व हैं, तो ये बस्तर रीजन में इसका काफी ज्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ा हाईलाइट इस पूरे मैनिफेस्टो में अगर देखा जाए तो वो था free education. Free education from KG to PG, kindergarten से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन के सारे कोर्सेज तक फ्री एजुकेशन दिए जाएंगे एट एवरी गवर्नमेंट कॉलेजेस। हर एक हर एक गवर्नमेंट स्कूल को स्वामी आत्मानंद की तरह इंग्लिश मीडियम और अच्छे से डेवलप किया जाएगा और ये भी एक बहुत बड़ा वादा है जो कांग्रेस ने किया है। भूमिहीन फार्मर्स को बीजेपी ने भी दस हजार रुपए एनुअली देने का वादा किया है और कांग्रेस ने भी बिल्कुल वही वादा किया है। मेडिकल इंश्योरेंस मिलेगा, पहले पांच लाख रुपए का मिलता था, अब दस लाख रुपए तक का मेडिकल इंश्योरेंस लोगों को मिलेगा। और 700 न्यू रूरल इंडस्ट्रियल पार्क्स बनाए जाएंगे, पहले से 300 मौजूद है छत्तीसगढ़ में, उसे हजार करने की उम्मीद है कांग्रेस की अगर वो पावर में वापस आ जाते हैं। और जितने भी लोग यूथ हैं, जितने भी यूथ हैं वो अगर बिजनेस अपना शुरू करना चाहते हैं और लोन लेते हैं तो पहले 40% सब्सिडी मिलती थी, अब उसे 10% इंक्रीज करके 50% कर दिया गया है। तो यही कुछ हाईलाइट्स थे जो काफी <clears throat> अहम थे। इनफैक्ट हमने कुमारी शैलजा से भी इस बारे में बात की तो उन्होंने कहा कि बीजेपी का घोषणा पत्र, जिसे वो संकल्प पत्र कह रहे हैं, वो बिल्कुल कांग्रेस की कॉपी है और कांग्रेस ने भी अपने इस घोषणा पत्र को, उन्होंने भी कहा है भरोसे का पत्र, भरोसे का घोषणा पत्र। तो दोनों ही पार्टीज ने अपने अपने हथियार, अपने सारे कार्ड्स प्ले आउट कर दिए हैं। अब कितना ज्यादा ये वोट्स में ट्रांसलेट होता है, सात तारीख को कितना किस पार्टी को फायदा होता है, that remains to be seen.